इसे आप एक बार ज़रूर बनाना, क्योंकि कटोरिया चाट-चाट कर खाएंगे आप। ये रेसिपी है बहुत लाजवाब। किसी भी त्यौहार पर आप इसको बना सकते हैं, व्रत में भी खा सकते हैं और जिसको भी खिलाएंगे वो आपके ही गुण गाएंगे। ना तो इसमें मावा चाहिए, ना कंडेंस Milk चाहिए, ना Milk पाउडर चाहिए और ना ही चाशनी चाहिए। बस लौकी चाहिए, दूध चाहिए और एक स्पेशल चीज़ चाहिए और मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आ जाएगी। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम कुछ ड्राई फ्रूट लेंगे और इनको कट करके तैयार रखेंगे, क्योंकि हमारी इस मीठी रेसिपी में इनको हम अलग तरीके से डालेंगे, जिससे कि हमारी इस रेसिपी में इन ड्राई फ्रूट का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो मैंने यहाँ पर काजू को बस बीच में से अलग करके लिया है, बादाम को मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है और पिस्ता को भी मैंने कट करके लिया है। आप अपनी पसंद से इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। फिर हमारी ये मीठी मीठी सी रेसिपी बनेगी लौकी से। तो हमें यहाँ पर कच्ची ताज़ा हरे रंग की लौकी का इस्तेमाल करना है और अच्छे से वॉश करके इसको छील लेना है। हम में से ज़्यादातर लोग लौकी को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन सच में इसका जो भी मीठा बनता है वो बहुत ही लाजवाब स्वाद का होता है। और जो रेसिपी मैं आज आपको बताने वाली हूँ उसके स्वाद के तो क्या ही कहने। यहाँ पर लौकी को छीलने के बाद हमें इसको मोटे छेद वाले ग्रेटर से कद्दूकस करना है और इसके बीच में जो सफ़ेद बीज रहते हैं, बीच वाला जो पार्ट रहता है वो हमें नहीं लेना है। फिर लौकी को कद्दूकस करने के तुरंत बाद हमें गैस पर एक कढ़ाई रखना है और इसमें एक टेबलस्पून देसी घी डालकर गर्म करना है और तुरंत ही लौकी को पकाना है, क्योंकि अगर लौकी को हम ऐसे ही थोड़ी देर छोड़ देंगे तो फिर ये काले रंग की हो जाएगी हवा लगने की वजह से, और हमें चाहिए कि इसका जो रंग है वो हरा भरा बना रहे। तो यहाँ पर अब आप इसकी मेज़रमेंट देखिए, मैंने वैसे तो 600 से 700 ग्राम लौकी ली है और उसको कद्दूकस करके लिया है, लेकिन कप में इसकी परफेक्ट मेज़रमेंट है दो cup भर के ये फुल लौकी के लच्छे। तो यहाँ पर इनको अब हम क्या करेंगे कि घी में अच्छे से भूनेंगे। तो दो तीन मिनट तक इनको घी में भूनेंगे ताकि लौकी के जो लच्छे हैं वो अच्छे से पकने लगेंगे और इनका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें हम एक ट्रिक करेंगे लौकी के लच्छों को एकदम ही अच्छा बनाने की। तो आप देखिए मैंने ये आधा cup चीनी ली है, जिसमें से आधी चीनी हम इस तरह से लौकी के ऊपर डाल देंगे और आधी बचा लेंगे, जिसका इस्तेमाल आगे कर लेंगे। और चीनी डाल करके लौकी को हम चीनी के साथ पकाएंगे, जिससे कि लौकी के जो लच्छे हैं वो अच्छे से मीठे हो जाएंगे और इनका टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। अब मैंने इसमें ख़ास लौकी को मोटा-मोटा कद्दूकस किया है, क्योंकि मुझे चाहिए कि खाने वाले को पता भी चले कि ये लौकी की रेसिपी है, लेकिन आप चाहें तो इसको एकदम बारीक कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर चीनी का जो पानी है सारा सूख जाने के बाद आप देखिए इसका कलर कितना अच्छा हो गया है। अच्छे से मैंने इसको पहले घी के साथ भुना है और फिर चीनी के साथ इसको पका लिया है।
तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो मैं इसमें 1 लीटर फुल क्रीम कच्चा दूध डाल रही हूँ। आप चाहें तो दूध को पहले गर्म करके भी इसमें डाल सकते हैं। और दूध डालकर हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो ये आप देखिए यहाँ पर दूध गर्म होने लगा है। अब लौकी को हमने पहले घी में भूना है, फिर चीनी के साथ पकाया है, तो लगभग 50 टू 60% लौकी के जो लच्छे हैं वो पक चुके हैं। अब हम क्या करेंगे कि तकरीबन 7-8 मिनट तक इसको दूध के साथ बॉईल करेंगे, जिससे कि जो दूध है वो भी अच्छे से थिक होता जाएगा और लौकी के अंदर एकदम मावे जैसा टेस्ट आता जाएगा। अब लौकी का मीठा जब भी बनाते हैं तो उसमें हमारे पास ढेर सारे ऑप्शन होते हैं। यहाँ पर ये मीठा मैं ऐसा बना रही हूँ जिसको कि आप चाहें तो फास्टिंग के दिनों में भी आराम से खा सकते हैं। तो मैं इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं डालूंगी जो कि आप ना खा सके। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हमारे इस मीठे को स्वादिष्ट और लाजवाब बनाने के लिए इसमें डालेंगे अब paneer. तो मैंने यहाँ पर दूध को फाड़ करके फ्रेश छेना बनाया है। आप चाहें तो बाज़ार वाला paneer भी ले सकते हैं कद्दूकस करके। यहाँ पर मैंने इसको हाथों से ही अच्छे से मसल लिया है और paneer को हम इस तरह से इसमें डालेंगे। इसमें जब ये paneer अच्छे से दूध के साथ पकेगा तो इसका टेक्सचर खाते समय बहुत ही प्यारा आएगा। हमें इसमें कोई ना तो Milk पाउडर डालने की ज़रूरत है, ना मावा डालने की ज़रूरत है और ना ही कंडेंस Milk डालने की ज़रूरत है। paneer डाल करके लौकी और दूध को हम अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर हम कोई सिंपल सी Lauki ki kheer नहीं बना रहे हैं, बल्कि बना रहे हैं स्पेशल paneer वाली लौकी की पायसम, जो कि खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। अब बस इसको अच्छे से पकाने के बाद जो बची हुई चीनी है वो हम डाल देंगे। आप चाहें तो इसको एक बार टेस्ट करके अपने स्वाद के अनुसार भी चीनी डाल सकते हैं और अच्छे से इसको हम पकने देंगे। अब दूसरी तरफ हम क्या करेंगे कि 1 टेबलस्पून देसी घी को तड़का पैन में अच्छे से गर्म करेंगे और जो हमने ड्राई फ्रूट को कट करके रखा है उनको इसमें फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर 7-8 काजू लिए हैं, 7-8 बादाम लिए हैं, 1 टेबलस्पून पिस्ता लिए हैं और उसके साथ-साथ ये 1 टेबलस्पून चारोली ली है, जिसको चिरौंजी भी कहा जाता है। इन सबको हम पहले घी के साथ थोड़ा सा फ्राई करेंगे और फिर घी के साथ ही हमारी इस लौकी की पायसम के ऊपर डालेंगे। एक तरह से तड़का लग जाएगा इसमें। वैसे तो हम कभी-कभी इस तरह की खीर बनाते समय ड्राई फ्रूट को फ्राई करके डालते हैं, लेकिन घी के साथ इनको डालने से एक इसमें स्वाद का छौंका लग जाता है। तो यहाँ पर बस जैसे ही सारे ड्राई फ्रूट अपना कलर चेंज करने लगेंगे, तुरंत ही हमें इसको लौकी की इस पायसम पर डाल देना है और अच्छे से इसको मिला लेना है। फिर हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे 1 टीस्पून हरी इलायची का पाउडर। आप चाहें तो इसमें रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं और अब आपकी मर्जी है, आप इसको जितना पकाकर गाढ़ा करेंगे, ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो बस मैंने यहाँ पर इसको इतना पकाया है और गैस की आंच को बंद कर दिया है और ये हमारी लच्छेदार paneer वाली लौकी की पायसम बन करके बिल्कुल तैयार है, जिसको हम चाहें तो गर्मा गर्म भी खा सकते हैं, ठंडा ठंडा भी खा सकते हैं और गर्म ठंडा भी खा सकते हैं। तो बस अब बिना देर किए जल्दी से हम इसे सर्व करेंगे।
ये इतनी टेस्टी और डिलीशियस लगती है खाने में कि जब आप इसको किसी को भी खिलाएंगे तो सच में वो कटोरियों को चाट चाट कर ही साफ़ कर देंगे। और Banane में आपने देखा कि कितना आसान है इसे बनाना। आप फटाफट से जब भी आपको घर में ज़्यादा कुछ नहीं, बस एक लौकी ही मिल जाए तो ये लजीज लाजवाब सी रेसिपी आप आराम से बना सकते हैं। आपके मेहमानों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो जल्दी से आप इसे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। और फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब भी करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty paneer वाली लौकी की paysam and thanks for watching Eat Yammiecious.